नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी का पाल मिश्ट्री गैन चैनल में दोस्तों आज की इस वीडियो में आपको हम बताएंगे कि अगर आपके हाथ में ऐसी रेखाई हैं या ऐसा चिन है तो आपको जेल की यात्रै करवाते हैं कहते हैं न मन की इस्तिती बिगड़ जाती है तो सब कुछ बिगड़ जाता है किसी ब्यक्त के जेवन में कई बार ये दुखदी इस्तिती का सामना करना पड़ता है आसमान में बैठे ये विद्धिमान गरा कहीं न कहीं एक संचार की तरह एक रेलियेशन की तरह हमारी माइंड को प्रभावित करते हैं जिसमें की मुख्य गरा होते हैं राहू, शनी, मंगल इनकी स्थिति बिगड़ने पर हमें उलज जाना पड़ता है लड़ाई का सेयोग बन जाता है और इनी स्थिति को कहीं नगी कोट के मर्टर में जाने के बाद कोट की स्थिति ऐसे हमें फैसला सुनाती है कि जो हमें जेल करवा देती है इसको जेल योग कहते है तो दोस्तों इस वीडियो का आप पूरा देखें इस वीडियो के माधम से आपको एक नई और रोचक जानकारी मिलने वाली है और इसके पहले अगर आप लोगों ने इस चैनल को सब्क्राइब से नहीं किया है तो किरपया सब्क्राइब अवस कर ले और ये भी से अगर आपको अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक अवस कर ले आईए अपने हाथ की तीन मुखरेखाओं को देखते हैं सबसे पहले ही हमारी ये जीवन रेखा जीवन रेखा हमारे जीवन के एक एक प्रोस्पिक्ट के बारे में बताती है और ये हमारी मस्तिक रेखा हमारे माइंड के बारे में बताती है हमारे विचार कैसे कितने गहराईयों पर काम कर रहा है कि हमारी हिड़ते रेखा हम किसी के साथ कितना टैस्मेंट है हमारे प्यार है उसके बारे में बताती है और ये हमारी भाग रेखा मागरेखा जिसको हम सनी की रेखा बोलते हैं, अपने करम की रेखा बोलते हैं सबसे पहले हम देखते हैं कि कोट केज के संकीत हाथ में ये मंगल का परवत है, इसको नाम उर्द का मंगल बोलते हैं उर्द मंगल बोलते हैं, उर्द मंगल का ये छेत्र है और इस पर एक खड़ी लाइन, ये हमें पुलिस इस्टेशन और कोट के दर्शन करवाती है, और इसी तरह से ये निम्न का मंगल है, ये भी मंगल है, ये उर्द मंगल है, ये निम्न मंगल है, और इसी निम्न मंगल से एक रेखा चल कर इस हमारे सनी के रेखा में मिल जाए, ये भी हमारे उपर कोट केस का मेरेटर त्यार करती है, एक सुक्र के परवत से, ये हमारे सुक्र का छेतर है, सुक्र का परवत है, और यहां से एक रेखा, जाके इस भाग रेखा में मिलती हो, सिर्फ मिलने का संकेत बने बताया, और इस निम्न मंगल से, उर्द मंगल से, माप करना है ये उर्द मंगल से, इस सनी की रेखा में मिल जाए, जिसको हम बाग के रेखा बोलते हैं, ये आपके उपर कोट केस से लेगा, लेकिन उसमें आप डिगरी कब होगी, अगर ये रेखाएं, ये क्रोंज कर जाती हैं, ये रेखा पार कर जाती है, इस हमारे सनी की रेखा को, तो आप कोट से बरी हो जाएंगे, मतलब मुकदमा आप जीत जाएंगे, और इसी परकार से आपको जेल कब होगी, ये रेखाएं सारा कुछ व्यक्त करती हैं, जैसे की हमारी इस्तिती का जो भी सामना करना पड़ता है, ये रेखाओं के दौरा हमें प्राप्त होता है, ये रेखाएं ही हमें बताती हैं, अब ये हमारी जो मस्तिक रेखा थी, और ये हमारी हिर्दे रेखा थी, अब ये जो हमारी भाग रेखा है, भाग रेखा, ये हमारी चल के, ये चंदर का परबत है, इसको हम चंद्र का परवज बोलते है अगर इसकी तरफ मूड जाती है तो आपको 35 पियर में 35 पियर में आपको जेल हो जाएगी आपको इस पियर में जेल होने का संकेत बताती है लेकिन यही एक संकेत यहाँ पर हो रहा है यहाँ पर यह तीन चार लाइने इस जीवन रेखा को काटे काटने का मतलब जीवन में परेशानी जीवन में निरासा और यह तीन रेखाएं जीवन रेखा को यहाँ भी काड़ दे यह जीवन रेखा को तीन रेखाएं यहाँ भी काड़ दे ऐसे लोगों को मांसिक परेसानी और उसके मांसिक परेसानी के साथ ही उसको कोट के दर्सन मुकदमा चलना अभी आपको मैंने बताया कि महाँ पर आप जीत जाते हैं लेकिन ये मन को परेसान करने का इसको हम बोते हैं कि राहु रेखा भी कह सकते है राहू क्या है तरह का करेंट आए, मन को इमोशनल करता है और कई बार क्या होता है? इस हमारे जीवन रेखा पर एक बर्ग का कार बन जाए और जीवन रेखा के उपर ढख दे उसको, इसी सिति में आपको इतने साल तक आप जेल के अंदर रहेंगे या आप किसी के दौरा किटनेप कर लिये जाएंगे मतलब ये काल कोठरी कर समय बताती है जेल की या किसी के दौरा कटनेप कर लेने की लेकिन बर्ग हमेशा बचाने का काम करता है अगर यहाँ पे ये रेखा टूटी है और इसके ओपर एक बर्ग बन जाए तो यह आपके लाइफ को दान दे देती है, बचा देती है लेकिन अगर रेखा के उपर बर्ग बन जाता है तो आपको उस पीरिड में जेल की हवा अवस खिला देती है और आपको क्या अपने जीवन में कई बार ऐसा समय आता है कि जीवन के आखिर पड़ाओं पे अपना बिजलित हो जाता है कि कई बार जादा परेसान हो जाता है और यह आपर फोर्क बन जाए यह फोर्क, सनी के परवद पे फोर्क बन जाए बच्पना तो आपको बहुत अच्छा बीच गया यह वावस्ता बहुत अच्छा बीच गया लेकिन जो आपकी पौड अवस्ता आई है उसके बाद का जो समय आपका आएगा वो आपको कहीं न कहीं ये आपको जेल में रहना पड़ेगा जिसको बोलते हैं कि आपको इस पिरेड में लास्ट वाले पिरेड में आप जेल के अंदर ही रहेंगे और इस संकेत को कई बार उमर कैद में भी बदल जाती है तो दोस्तों ये रही आज की हमारी वीडियो फिर एक नई वीडियो के साथ मिलते हैं और आप सब का पूरे वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धनबाद